अपसे लोग शायद ये उम्मीद नहीं कर रहे थे कि इतना अच्छा बोलने वाला व्यक्ति, इतना अच्छा लिखने वाला व्यक्ति, रामायर के लिए जब आदी पुरुष के स्क्रिप्ट लिखी जाएगी, तो ऐसी स्क्रिप्ट हो जाएगी कि बाद में मरुज मुंतिश करके नहीं देख सकते हैं, चार हजार के असपास समवाद हैं उस फिल्म में, और जिन समवादों पे लोगों को आपती हुई है, मुझे मेरा फीडबैक बहुत जादा आ रहा है, तो अगर मेरा फीडबैक बंद कर दें तो अच्छा है, बिल्कुल, बिल्कुल, टेक्निकल बिल्कुल, बिल्कुल, मेरी हर बात मुझे आ रही, एको में आ रहा है, जे, ठीक हो, ठीक हो गया होगा मनुझी, बोली, जे, हाँ, जे, तो मैं ये कह रहा था कि ये हम जेनरलाइज नहीं कर सकते, कि सबको अपती हो रही है हर चीज़ पे, फिल्म में चार हजार समवाद है और पाँच समवादों पे लोगों को प्रॉब्लम हुई है, 3995 के असपास अगर आप अभी भी देख लें, तो लोगों ने उन पे तालियां बजाई है, लोगों ने उन पे जैगोश किया है, जैशरी राम के नारे लगाई है, अगर आप फिल्म में जाते हैं, तो आप दे जीत सत्य की होती है, तब थीटर में तालियां बजती है, जब भगवान श्री राम शबरी के चरणों में बैठ के कहते हैं, कि हम जन्म से नहीं, कर्म से छोटे या बड़े होते हैं, तब लोगों तक बात पहुँचती है, ऐसे अंगिनत समवाध है फिल्में, जब मा सीता अशोक वाटिका में बंदी बना के रखी गई है, और वहां रावन से आखें मिला के बिना डरे हुए निर्भीक होके, वो कहती है कि रावन तेरी लंका में इतना सोना नहीं है कि जानकी का प्रेम खरीद सके, तो माताएं और बहने हमारे थीटर में तालियां बजाती है, ज उस दिन के लिए लड़ना, जब भारत वर्ष की किसी बेटी पर हाट डालने से पहले, दुराचारी तुम्हारा पवरुष याद करके थर्रा उठेगा, उस दिन के लिए लड़ना, जब इतहास में तुम्हारा नाम पढ़कर सम्मान से सर जोग जाएंगे, मेरे लिए मत ल लाई जा रही है, इनसे कोई अपत नहीं है, उसी थेटर में जब भगवान शंकर के स्तुती गूंचती है, शिवोहम, जो बूंद बूंद पुन्य है, जो अंश अंश उज्वला, वो गंग धारे निर्जरा है, जर रही गिरीश पर, जो अर्ध रात्री स्रस्टी पर है, स तुषको ही पोकारे, तेरे ही बल से है बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा, मंतरों से बढ़के तेरा नाम जैश्री राम, तो जैश्री राम के जैकारे गूंचते हैं, उसी थेटर में जब गीत चलता है, कि जनम जनम की खोश बताएं, राम से चलके राम पे आएं, इन गानों को, इन बोलों को, इन शब्दों को जो सम्मान और जो प्रेम दिया है, हमारे सनातरी भाईयों महनों ने, हमारे भारतवासियों ने, जिन लोगों ने ये फिल्म थेटर बजा के देखी है, पहली तो बहुत-बहुत इसके लिए आभार आपका, बहुत नाराजगी के जवाब मैं तर्क से नहीं दूँगा, नाराजगी के जवाब मैं एक्शन से दूँगा, जो आपको पसंद नहीं आया, वो बदला जाएगा, वो थेटर में बदल के आएगा लेकिन मनोज जी आप कहरें कि पांच समवादों पर विवाद हुआ, जिसको शियुत अंडरोस्तुत के बारे में इतनी जानकारी, जिसको भगवान विश्णू के बारे में इतनी जानकारी, जिसको रामाइड के बारे में इतनी जानकारी, उससे तो अगर एक गलतियां भी देखिए नहीं पहनी चीज़ तो ये इसके दो उत्तर है कि एक तो इस बारे में बहुत सरी बाते हो चुकी है आज ये विशे नहीं है आज जो विशे हमारे सामने है वो है कि हमने जो डायलोक्स बदले हैं पांस डायलोक्स उन पर बात होनी चाहिए दूसरा ये डिरेक्टर का विशन है फिल्म के डिरेक्टर है श्री ओम राउद जी रामायन तीन सो बार लिखी गई है अगर एक रामायन परियाप्त थी तो महर्शु वालमीकी ने लिख दी थी साथ साथ जार वच पहले दुबारा बननी नहीं थी लेकिन जितनी बार रामायन लिखी गई कुछ नई चीज़ें जोड दी गई कुछ घटा भी दी गई बहुत सरी चीज़ें आप देखेंगे जो वालमीकी रामायन में है लेकिन तुलसी जी के हाँ नहीं है कुछ जो तुलसिदास के हाँ है, वालमी की के हाँ नहीं है, कुछ जो दोनों के हाँ नहीं है, कम्ब के हाँ है, तो ये रामायण के साथ यही हमारी विराठता है, यही सनातन का वैभाव है, कि भगवान राम की छवी जिसको जैसी दिखी, उसने वैसी राम कता लिखी, हमारे तो आपको रावन की लंका में जम के भरपूर सोना मिलेगा जब आप पिक्चर जाके देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जब आप पुश्पक विमान कहते हैं कि भाई रावन तो चमगादर पे उड़ रहा है या ड्रागन पे उड़ रहा है पुश्पक विमान कहा है आपको समझ में आएगा कि पुश्पक विमान फिल्म में बाकाइदा है और रावन ने मा सीता का हरण पुश्पक विमान पे नहीं किया था ये वालमी की रावन में कहीं नहीं लिखा तो जब आपको वो चमगाधर दिख रहा है तो वो सीता हरण के समय दिख रहा है सीता हरण जाने के समय तो पुष्वक विमान पे उनका में और उसका जिक्र आपको पिक्चर में में बाकाइदा देखने को मिलेगा आप जाएं देखें चाहिए ठीक है तो यहाद इतना विरोध भी नहीं होता और इतना विवाद भी नहीं होता गलत और अलग दो अलग अलग शब्द है एक आप यह कह सकते हैं कि गलत कर दिया एक आप यह कह सकते हैं कि अलग कर दिया एक आप यह कह सकते हैं कि अलग करने के प्रयास में गलत कर दिया तो बहुत सरी संभावना यह इसकी बनती है यह कितना आसान है किसी भी लेखक के लिए कितना आसान है कि आप रामाना सागर जी की रामायन देख्या और वैसे शब्द लिख दे लेकिन क्या ये करना ये यतोचित होता कि जब हम उस रामायन 87 की बाद कर रहा हूँ 87 के बाद 2023 में बना रहे और हम वैसी ही बना दे और हम वह ऐसी भाषा लिख दें, तो क्या ये सही है, अगर ऐसा ही किया होता तुलसिदास जी ने, तो आज हम रामायन की बात तक नहीं कर रहे होते, क्योंकि सबसे पहले बाबा तुलसिदास ने ये जोखे मुठाया, ये हिम्मत, ये साहस दिखाया, कि संस्कृत में लिखी ह हुए और कहा गया कि ये तो आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, लेकिन आप सोचें, कि बाबा तुलसिदास के मन में सिर्फ एक बात रही होगी, कि सरलता, कैसे हम इसको सहज करें, कैसे राम का चरित्र जादा लोगों तक पहुँचाया जाए, संस्कृत की रीच उतनी नहीं थी, आ आप मेरे यूट्यूब पर देख ले, मैं कितना जानता हूँ, कितना बोलता हूँ, आपके चैनल्स पर आके बोलता हूँ, मुझे सिनेमा में सिर्फ संप्रेशन ये था, चाहिए थी, मैं खुद आपके तमाम शब्दों को सुनता हूँ, लेकिन आप भाशा सरल करने की चक में आपने बाबा तुलसी का उधारन दिया, ऐसा तो नहीं है, आप लिखते-लिखते कहीं फिसल गए और आपने लिख दिया तेरे बाप की जलेगी, इस तरह की भाशा का इस्तवाल किया आपने देखें, ये जो पर्टिकुलर एक सीन है, एक तो ये बहुत मजेकी बात है, मैं तो बार-बार सोचता हूँ कि तीन गंटे की फिल्म में तीन मिनट पर विवाद है, तीन गंटे के समवाद है उस फिल्म में, लेकिन तीन मिनट पर विवाद है तो अच्छी चीज है, यही ह यहां बात होती है, हर तरफ से, यह जो तरीका है ना कहानी सुनाने का, यह मेरा नहीं है, यह हम सुनते आ रहे हैं, यह मैंने भी सुना है, क्योंकि रामयन बहुत सारी हमने वाचन परंपरा से सुनी है इस देश की, पठन परंपरा है, हमने पढ़ी भी है, लेकिन वाचन परं होता है थोड़ा ड्रामेटिक होता है थोड़ा वो उसमें घजीब तरीक निश्चलता मासूमियत बश्पना होता है जब अब हनुमान जी की बात करते हैं तो उसी बश्पने के साथ इस केरेक्टर को एप्रोच किया गया बहुत सारे कथावाचक आपको इसी भाषा मेरा उनके विरोध में नहीं हूं मैं यह बिल्कुल नहीं कह रहा कि आपको आपत्ती कैसे हो गई आपत्ती हुई तो सही आप राम भक्त हैं आप हनुमान भक्त हैं अगर आपको आपत्ती हुई है तो फिल्म निर्माता के नाते और लेखक के नाते मेरा करतव यही कि मैं आपको संतोस्ट करूँ तो क्या ये मानते हैं आपकी अगर वो आहत हुए है तो आपको कहीं लगता है को उनसे माफी भी मांगनी चाहिए चमा माफी आपको दो विकल्ब दे रहा हूँ मैं माफी मांगके मैं चुफ हो जाओ भाईया ठीक है माफी आप खुश हो जाओ थेटर में कुछ नहीं बदलेगा कहीं कुछ नहीं बदलेगा मैंने माफी मांग ली मैं तो अग्दम बढ़िया सबका लाडला बन गया लेकिन मै कर्म में विश्वास करता हूँ मैं आपको ये विकल्ब दे रहा हूँ मैं आपके लिए ये कर रहा हूँ कि मैं अपने आक्शन में उतार रहा हूँ मैंने पूरा जमीन आस्मान एक कर दिया है मैंने पूरी पुरी पुरा ब्रह्मान देहला दिया है कि जो फिल्म 10,000 थेटर में रिलीज हो चुकी है वर्ल्ड वाइड, उस फिल्म को परिवर्तित करके मैं दोबारा थेटर में ले जाऊँ, आपको पता है कितना बड़ा लॉजिस्टिकल नाइट मेर है, टी सीरीज जो हमारे प्रोडूजर्स हैं, भूशन कुमार जी, ओम मैं बदल रहा हूं, जिन चीज़ों में आपको प्रॉब्लम है, वो मैं बदल के थेटर में आपके लिए लेके जा रहा हूं, क्या है, आप चुनलो, मैं माफी मांग लेता हूं, चुनलो अब यह तो जिनको विरोध है, जो संत महात्मा, बहुत सारे संतों को भी हमने कल सुना है, और ऐसा नहीं कि अभी आज भी बात शुरू हुआ है, जिस दिन से फ्राइडे को आपके फिल्म रिलीस हुई, उस दिन से यह उसकी बात से शुरू हो रहा जिरे-जिरे, तमाम संत महात महात्माओं ने भी कहा, आयुद्या में संतों ने कहा कि यह ठीक नहीं था, तो अब यह मरोध मुंतिशीर को ताह करना है कि वो क्या करेंगे? मैंने कर दिया मुझे तैही करना क्या है संत महात्मां का सम्मान मैं तो उनके चरणों में बैठके सीखता हूं मैं बच्चा हूं उनका बालक हूं और जितनी संत महात्मां की आप बात करने है उनमें से जाधा तरसे तो मैं व्यक्तिगत तोर पे जुड़ा हूँ मैं उनके कदमों में बैठके ग्यान की बातें सीखता हूँ तो उन्हों ने जो चाहा मनोज मुंतशिर ने वो किया और आपके चैनल के जरीए मैं एक बात बताऊं इतने दिनों से आप भी दुनिया देख रहे हैं आप जर्नलिस्ट है इतने बड़े आप बताईएगा कि कब ऐसा पिछली बार हुआ है कि बॉलिवूड ने किसी फिल्म को जनता की मांग पर रिविजिट किया है और परिवर्तित करके फिर से रिलीस किया है थेटर में कब ऐसा हुआ है मनोश मुंतशिर इस पिक्चर में है ना मैं इस पिक्चर में हूँ मैं जो सनातन प्रेमी हूँ मैं जो आपका पृतिनिधित्यू करने के लिए बॉलिवूड में हूँ मैं हूँ इसलिए ये हो रहा है मैं हूँ इसलिए ओम राउद जी भूशन कुमार जी मेरी बात सुन रहे हैं और उनको भी ऐसा लग रहा है कि हाँ ये परिवर्तन होने चाहिए तो मेरे होने का जो लाब है एक सनातनी इस फिल्म से जुड़ा हुआ है इसका लाब हाब को ये ही कि आपकी बात सुनी गई विश्वास मानिये इसके पहले भी कई चीजों पे आपत्तिया हुई है लेकिन किसी भी चीज में किसी भी फिल्म में कोई परिवर्तन नहीं हुआ आदिपोरुष बदल रहा है क्योंकि एक सनातनी इस तरफ बैठा हुआ है जिसके हाथ में कलम है और वो आपकी बात मानता है उसके लिए आप से बढ़के दुनिया में कोई नहीं है आपकी भावना का सम्मान में सर जुका के करता हूँ इसलिए परिवर्तन हो रहा है मरोज मुंतशीर सिर्फ सनातन प्रेमी नहीं है मरोज मुंतशीर तो हिंदी प्रेमी भी है सनातनी प्रेमी भी है कलम प्रेमी भी है लेकिन बात उससे आगे की है जब यह फिल्म रिलीज हुई उसके बाद तमाम राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने इस पर सवाल उठाए 36 गरजे से राज्य के मुख्यमंत्रियों ने और उन जगहों पर इस फिल्म को बैन करने की मांग हो रही है उनसे आप क्या कहेंगे करने आप राजनीती मौका मिला है आपको आपने तो हमेशा राम के नाम पर रोटियां से की है ये वो लोग हैं मैं तो खेर बात बहुत घुमा फिरा के नहीं कहता ये वो लोग हैं जो राम के अस्थित्त को पूरी जिन्दगी न कारते रहें ये वो लोग हैं जो हाई कोर्ट्स और सुप्रिम कोर्ट्स में याचिका दाइर करते रहें कि राम तो थे ही नहीं, ये वो लोग हैं जो राम मंदर निर्मान के खिलाफ थे, आज अचानक इनको राम याद आ गया, बहुत बढ़िया बात है, कम से कम इसी बाहने हैं राम की बात कर रहे हैं, और बाकि जो 140 करोल लोग जो हमें देख रहे हैं, सुन रह लेकिन आधिपुरुष के निर्माता, निर्देशक, लेखक के मन में किसी भी तरह का विशाद रामायण को लेके, किसी भी तरह की कलुशित भायूना, भगवान श्री राम को लेके, कहीं नहीं थी और कभी नहीं हो सकती, ये सब जानते हैं कलेक्शन मनोच जी बहुत शांदार रहा पहले दिन, फ्राइडे के दिन, उसके बाद विवाद हुआ तो थोड़ा सा कम हुआ, तो आपको लगता है कि अगर ये समवाद शायद नहीं रहे होते तो बहुत जादा विशाल एक तरीके से पैसा आया होता और पंपर कमाई हु लेकिन जब बात संख्या की है, तो संख्या मुझे इसलिए खुश कर रही है, प्रसमन कर रही है कि इतने लोग थेटर में आ रहे हैं, बाकि ना मेरा उससे कोई लेना देना है, ना मुझे उसमें से कुश मिलना है, मैं इसलिए खुश हुँ कि अगर पहले दिन 140 करोड का ब होता है, और संडे फिर बाउंस आता है, तो यह कोई नई बात नहीं है, फ्राइडे और सेटरडे में ये फर्क हमेशा होगा, तो फ्राइडे पिक्चर बहुत अच्छी खुली, सेटरडे भी 100 करोड किया है, मतलब आप इमेजिन करें, पूरे लाइफ टाइम में 100 करोड न परिवर्तन की बात आप कहे रहें, आप कहे रहें कि ठीक है, जिस पर विवाद हो चेंज हो जाएगा, ये बदलने के बाद कब तक ये फिल्म फिर आ जाएगी परदे पर? बहुत जल्दी, जैसा कि मैंने आपको बताया अंजीत जी कि ये बहुत बड़ा काम है, ये जैसे सुनने में छोटा लग रहा है ना कि बदल के दे देंगे, ये इतना आसान है नहीं, एक पूरी बनी हुई, एक मास्टर की हुई फिल्म जो थियर्टर में रिलीज हो चुकी लेकिन हमारी टीम दिन रात काम कर रही है और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि इसी हफ़ते, सो मुआर है कल, इसी हफ़ते और अगर संभव हुआ, अगर हमारा साथ दिया टेकनॉलजी ने, तो हम तीन दिन के अंदर इस फिल्म को चेंजेस के साथ रिलीज करेंगे थियाटरस में. मैं खड़ाई नहीं करना चाहिए, सबसे बड़ी बात तो यह है, दूसरी चीज यह है कि सरल भाषा बच्चों से कनेट करने के लिए कुछ ड्रामा, वो कथा जो अल्रेडी बहुत लोगों ने कही है, मैंने नहीं कही पहली बार, वो लाइन पहली बार मैंने नहीं लिखी ह आपको दस लोगों कहानी बोलते भी मिल जाएंगे, दस बड़े कथा वाचा गस देश के, तो मैंने भी वही से लिए शूती परमपरा से, मैंने तो हमेशा बोला कि जब मैं रामचरित मानस पर अधारित कुछ लिख रहा हूँ, तो इक तो इसमें मेरा कुछ नहीं है, मैं जो अच्छा भी है, जो मैंने आपको डायलोग सुनाए, जो मैंने आपको गीतों के बोल सुनाए, ये सब भी तो किसी तुलसी, किसी वालमी की किसी कंब से आये होंगे, ये कौन सा मैंने सोचे हैं, तो वैसे ही ये भी शूती परमपरा से मेरी पास तक बात पहुंची है, जो कथा वाचन की परमपरा है, वहां से पहुंची है, इस पर बहुत लोग तालियां बजाते हैं, अगर आप अभी भी जाके वीडियोज देखेंगे, तो इन ही बातों पर पूरा एक पंडाल, पूरा एक सभा है जो तालियां बजा रही है, थियेटर में किसी तरह से पर जाते हैं, आपको भी लोग सुनते हैं, जो मंज से कहा जाता है, जो कथा वाचन में कहा जाता है, जो पांडाल में कहा जाता है, उससे इतर फिल्म की जो दिशा होती है, वो अलग होती है, क्या ये समझने में कहीं दिक्कत हुई आपको जबाब लिख रहे थे? देखे गलती और अलग ये दो चीजे हैं मैंने फिर बोला गलत और अलग इस शवद पे हम ना पड़ें गलती की बात नहीं है लेकिन हाँ जो संप्रेशन येता है वो हर विधा की अलग होती है कई बार ऐसी जीसे हैं जो मंचों से अच्छे लगती है हो सकता है वो स्वान श्री राम की कथा को इतने लोग इतने वर्षों से उसको गुंते आ रहे हैं उसका मर्म समझने की कोशिश करते आ रहे हैं पूलता से तो कोई दावा नहीं कर सकता कि मैंने पूला राम को समझ लिया तो मनोज मुंतेशर कौन सा दावा करेगा कि मैंने सब समझ लिया मैं कोशिश कर रहा हूँ लेकिन क्या ये सही था कि अगर मेरे पास एक आवसर उपस्तित था तो मैं ये मौका छोड़ देता एक ऐसे देश में जो गलत बॉलिवूड मुहावरों पे जीता रहा है जहां बरसों बरसम सुनते रहे हैं पाप का देवता हवस का पुजारी देव ऐसे बॉलिवूड में अगर फिल्म बन रही है भगवान शरी राम के गौराव गाथा पे भगवान शरी राम के यश्गान पे तो क्या इसका स्वागत नहीं होना चाहिए क्या ये मौका मैं अपने हाथ से जाने दूँ क्या ये सही होता क्या ये सही है कि यदि मुझे ये मैं आहोती डालूंगा अगर मेरे हात जलते हैं मैं उस हाथ पे मरहम लगा लूगा लेकिन मैं ये जो मौका मुझे मिला है न कि पहुंचाने का सुवसर मिला है ये अपने हाथ से जाने नहीं दूँगा इसी मनोर्ज मुंत शिर को लोग सुनना चाहते हैं और इसी मुकर्टता से आपको सुनना चाहते हैं एक सवाल है बहुत सारे लोगों के ट्वीट में पड़ रहे था है संडे का दिन आप कह烈 थे संडे एक बार फिर से आता है तो बहुत सारे लोग लिख रहे थे कि मैं अपने बच्चों को ये फिल्म नहीं दिखाऊंगा क्योंकि मैं गलत रामाड ने दिखाना चाहता कल से उन सारे दर्शकों को चुक्कि आपने अमान लिया कि इसमें बदला होगा उन सारे लोगों को क्या कहना चाहते है जो आज फिल्म देखने जा रहा है जो कल फिल्म देखने जा रहा है जो लोग परसो फिल्म देखने जा रहा है बदलाओ के पहले तक सिर्फ सिर्फ दो बाते एक तो ये जज्ज्मेंट फिल्म देखने के पहले आप ना ले क्योंकि अगर आपने फिल्म देखी होती है मैंने तो थेटर में जाके देखी है और मैं बहुत इमानदारी से कह रहा हूँ क्योंकि जूट और बनावटी पन और दिखावा इन चीजों से मैं बहुत दूर रहा हूँ विक्तिगत करानों से मैंने परसो की बात है परसो रिलीज फ्राइडे जिस दिन फिल्म रिलीज हुई मैंने फ्राइडे मुंबई के एक खेटर में आम लोगों के बीश में मास्क लगा गे ताके मुझे कोई पहचाने नहीं मैंने फिल्म देखी है और फिल्म पे बकाइदा तालियां बजरी है बच्चे बहुत खुश हो रहे है एक-एक डायलोग पे रियक्शन आ रहा है पबलिक का तो यह सब तो बहुत अच्छा था और पिक्चर में पांच डायलोग उठा के जब आप उसको बुरा बोलेंगे मैं आपको बताऊं अगर शोले रिलीज होने के पहले कोई डाल दे बसंती इन कुत्तों के सामने मत नाचना तो यह डायलोग भी खराब लगेगा सामभा ज़रा उठा तो बंदूख और लगा निशाना इस कुत्ते पर ले एक बार फिल्म देख ले मैं दावे से विश्वास से कहता हूं कि फिल्म में आपको यह बात इतनी खराब नहीं लगेगी और फिर भी मैंने तो बदल ही दिया है तो आप अगर नहीं देखना चाहते आज दो दिन रुख जाएं दो दिन हम पूरी तरह से फिल्म को आपके मताबिक बना के जो आपको नहीं पसंद है वो हटा के नए पार्ट जोड के नए पाइस डालॉग देखे आपके सामने ले आएंगे फिर आप देख लीजीगा